चलिए आज एक बच्चे से और मिलते हैं, अनीस कुमार, जिनकी की ऑल इंडिया निमसेट में रैंक 67 थी, जिनको एनआईटी सूरत का अलॉट हुआ। और आज ही सबसे ज्यादा खुशी की बात है कि जब जामिया का रिजल्ट आया तो अनीस की ऑल इंडिया फर्स्ट रैंक है। तो अनीस, आपको एनआईटी के साथ साथ जामिया की फर्स्ट रैंक के लिए भी ढेर सारी शुभकामनाएं।
Thank you so much sir. Sir
और अनीस, अनीस जो है वो दिल्ली से हैं। यस अनीस, आप बोलिए, कुछ बोल रहे थे आप।
हाँ जी सर, मैं यही कहता कि सब कुछ सर Impetus Gurukul आप, आप और प्रतीक सर की देन है सर ये। और इसके साथ साथ सर कोरोना का बहुत हाथ है इसमें।
<laughs> ये बात बिल्कुल सही बोल रहा हो कि कई बार क्या होता है कि कोविड, देखिए मैं हमेशा बोलता हूँ कुछ चीजें ऐसी होती है जो किसी के लिए अपॉर्चुनिटी हो सकती है और किसी के लिए सेटबैक हो सकती है। कुछ लोगों ने कोरोना को लेके इतने निगेटिव हुए कि उन्होंने अपना सब खो दिया, और कुछ लोगों ने इसी मौके का फायदा उठाया।
या
उन्हीं में से आप एक हो। फायदा उठाया मतलब आपने अच्छे से पढ़ाई की, घर पे रह के डिस्टर्ब नहीं हुए, सारी चीज। फायदे का मतलब ये है यहाँ पर। तो अनीस, मैं चाहूंगा क्योंकि आपकी देखो दोनों जगह रैंक आई है, अभी आप डीयू का भी एग्जाम दोगे और मुझे पूरी उम्मीद है वहां पे भी आप अच्छा परफॉर्म करने वाले हो, आप दिल्ली के ही हो ऑलरेडी।
हाँ जी सर।
तो सबसे पहले मैं चाहूंगा, क्योंकि हर बच्चा ये जानना चाहता है कि जब वो पढ़ाई करता है, आपने ऑनलाइन रह के पढ़ाई की दिल्ली में, तो पहले तो ऑनलाइन पढ़ाई कैसे की, फिर अभी एग्जाम में आपका रिजल्ट आया। कई लोग जो घर पे पढ़ते हैं उनके मन में बहुत सारे अलग-अलग कंफ्यूजन होते हैं कि ऑनलाइन पढ़ पाएंगे कि नहीं, टेस्ट में परफॉर्मेंस आएगी कि नहीं। तो मैं चाहूंगा आप अपनी सक्सेस स्टोरी डिटेल में बच्चों को जरूर बताएं।
हाँ जी सर। सर अभी ट्वेंटी ट्वेंटी में मेरा फाइनल ईयर था। फाइनल सेमेस्टर के एग्जाम देने के बाद मेरी प्लेसमेंट लग गई थी और कोरोना के जब लॉकडाउन स्टार्ट हुआ था तो मेरी प्लेसमेंट की ट्रेनिंग स्टार्ट हो गई थी। तब तक मेरा एमसीए करने का कोई मूड नहीं था या प्रोग्राम मैंने बनाया नहीं था। तो मैं ट्रेनिंग ही कर रहा था, मेरी जुलाई तक ट्रेनिंग चल रही थी। तो बीच में ही फिर मेरे को सजेशंस आने लगे, जैसे ही मैंने और लोगों से बात करी कि मैं क्या कर रहा हूँ, उन्होंने मेरे को समझाया कि आगे फ्यू-, आगे फर्दर स्टडीज करने का ज़्यादा अच्छा स्कोप है rather than doing job after BCA. तो मैंने उनकी बात समझी और उसी टाइम से मैंने अगस्त से मैंने अपना सोचा कि मेरे को अब एमसीए की तैयारी करनी है। तो मैं सर दिसंबर तक तो अपने आप ही कर रहा था, ज़्यादातर कुछ बुक्स मैंने ऑब्जेक्टिव आर डी शर्मा करनी शुरू करी थी और काफ़ी ठीक ठाक चल रहा था। लेकिन जनवरी में आते आते मेरे को लगा कि मेरी पेस बहुत कम है और अगर मैं इस पेस से चलता रहा तो नहीं होगा। तो फिर सर मैंने यूट्यूब पे आपका देखा Impetus Gurukul का, और मैंने लकीली उसी टाइम पे ही फास्ट ट्रैक कोर्स स्टार्ट हो रहा था। तो सर मैंने आपसे वहाँ पे दो तीन बार बात करी और मैंने सेवनटीन्थ ऑफ जनवरी को इनरोल कर लिया। उसके बाद सर फिर मैंने आपने जो जो बोला वो किया, मैंने पूरे टाइम क्लास लेता था जो लाइव चल रही थी, और क्योंकि मेरे को पिछला भी कवर करना था, क्योंकि अलजेब्रा, ट्रिग्नोमेट्री और कैलकुलस, अलजेब्रा और ट्रिग्नोमेट्री तो खत्म हो चुके थे और कैलकुलस स्टार्ट हो चुका था, तो मेरे को वो भी कवर करना था। तो मैं दिन में कम से कम भी तीन चार क्लास ले रहा था और जो आप शीट्स देते थे डीपीटी वगैरह वो सॉल्व कर रहा था।
और Mock test दे रहे थे। फिर जब Mock test जब डेट आ गई तो मई में जब एग्ज़ाम होने वाले थे उस टाइम पे तो सर मैं बहुत घबरा गया था क्योंकि मेरा आधा सिलेबस भी पूरा नहीं हुआ था और मेरे को नहीं लग रहा था कि कुछ हो पाएगा। लेकिन लकीली वो डेट एक्सटेंड हो गई और उसके बाद जो फुल लेंथ Mock test चालू हुए, उसमें मेरा स्टार्टिंग से रिज़ल्ट अच्छा था क्योंकि मैंने स्टार्टिंग से एक अच्छी स्ट्रेटेजी अपना रखी थी।
हम्म।
तो आपने बताई थी, मेरी वो स्ट्रेटेजी हमेशा स्टार्टिंग से ही थी और वो मैंने अपने आप ही सोच के कर ली थी। उस स्ट्रेटेजी से करता रहा तो सर मेरी हर बार टॉप ट्वेंटी में रैंक आ रही थी सारे Mock test में। तो मेरे को ज़्यादा दिक्कत आई नहीं, मैंने आराम से फ्री माइंडेडली प्रिपरेशन कर लिया।
अनीस, आपने एक बहुत अच्छी बात बताई। देखिए, कई बार क्या होता है, ये जो सेशन होते हैं, ये सेशन का मेरा मेन मोटिव होता है कि बच्चे अपनी सक्सेस जर्नी बताएँ। आपने अभी बोला आपका जॉब लग गया था बीसीए के बाद, ये बड़ी कॉमन प्रॉब्लम है।
हाँ जी सर।
नॉर्मली अच्छी सिटी में जो बच्चे पढ़ते हैं, मेट्रो सिटी में जो बच्चे पढ़ते हैं, उनके अक्सर बीसीए के बाद या बीएससी के बाद जॉब लग जाते हैं और कई बच्चे ज्वाइन भी कर लेते हैं। पर ज्वाइन करने के कुछ सालों बाद समझ में आता है ये एक मिस्टेक हो गई, क्योंकि हायर डिग्री नहीं है तो बाद में ग्रोथ कम होगी। तो ये मतलब डिसीजन लेने में मुझसे बहुत कौन बच्चे पूछते हैं कि सर जॉब करें कि एमसीए करें। तो आपने ये जब डिसीजन लिया, एक तो आपने कौन सी कंपनी आपको लगी थी, आप ये भी बताइए किसमें जॉब लगी थी, कितने दिन ट्रेनिंग करी, और ये जब डिसीजन लिया तो क्या-क्या सोचा, क्योंकि जो बच्चे बीसीए या बीएससी के बाद या ग्रेजुएशन के बाद जॉब की सोचते हैं, उनके मन में जब ये मिल जाता है जॉब तो उन्हें क्या क्या सोच के आपने डिसीजन लिया, जरूर बताएँ।
सर मेरी विप्रो और इन्फोसिस में उस टाइम पे जॉब लग गई थी और मेरी विप्रो की ट्रेनिंग स्टार्ट हो गई थी अप्रैल एंडिंग में।
ठीक है,
और मैं one of the first students था जिनकी ट्रेनिंग सबसे पहले कंप्लीट हुई थी विद गुड मार्क्स। तो मेरी ट्रेनिंग जुलाई में ख़त्म हो गई थी। तो उसके बाद अब जॉब लगने ही वाली थी कि फिर मैंने सोचा कि अब इसमें इसकी जगह, क्योंकि मेरे पेरेंट्स ने और मैंने जहाँ पे इंटर्नशिप्स करी थी वहाँ पे उन लोगों से बात हुई और जो मेरे घर के अंदर ही और जो प्रोफेशनल्स हैं उनसे मेरी बात हुई तो उन्होंने मेरे को सबने यही एडवाइस किया कि you should go for higher studies. तो मैंने फिर धीरे धीरे अपना मन बनाया और मैंने एमसीए की पहले तो सारी जानकारी इकट्ठी करी कि एनआईटी में होता है और अलग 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 यूनिवर्सिटीज़ हैं जिनमें अच्छा कोर्स हो सकता है, जिनमें अच्छी पैकेजेस लग सकते हैं। तो मैंने सर उससे देख के फिर मैंने अगस्त में अपना मन बना के प्रिपरेशन अपनी तरफ से शुरू करी थी।
और जॉब क्विट कर दी।
हाँ जी सर, जॉब मैंने बिल्कुल ट्रेनिंग खत्म होती क्विट कर दी थी।
बिल्कुल सही है। मैं ये बात इसलिए स्ट्रेस देके आपसे पूछी क्योंकि मैंने देखा मेरे पास बच्चों के फोन भी आते हैं, कई लोग जॉब कर भी लेते हैं एक दो साल बाद, आपको सही समय पे गाइडेंस मिल गया। क्या होता है, आप ये जॉब कर लेते हैं, कहने को विप्रो इन्फोसिस कोई छोटी कंपनी नहीं, पर जब बाद में ग्रोथ की बात आती तो आपको दिक्कत आने चालू हो जाती है।
जी सर।
अच्छा, क्या है कि ऐसा नहीं है कि आज एमसीए या बीई वाले कम बच्चे बीई के, पर वो कंपनी कुछ रीजन से ग्रेजुएट को लेती है क्योंकि उनको स्टेबिलिटी मिल जाती है, कम पे स्किल पे बच्चे मिल जाते हैं उनको और काम भी ज्यादा ले लेते हैं। तो ये आपकी लाइफ का एक टर्निंग पॉइंट भी था और एक बहुत अच्छा डिसीजन रहा।
तो इसके आपको लॉन्ग टर्म डेफिनेटली एडवांटेज मिलेंगे और एक और एडवांटेज मिलेगा, जब आपका एनआईटी सूरतकल में प्लेसमेंट होगा तो आज जो आपने जॉब ज्वाइन करके छोड़ी है उसका फायदा आपको टॉप प्लेसमेंट में मिलेगा, क्योंकि इसमें किसी की सिंसियरिटी और डिसिप्लिन दिखता कि नहीं मैं कंप्रोमाइज नहीं करना चाहता, एक अच्छा जॉब लेना चाहता हूँ। तो मैं बिल्कुल श्योर हूँ कि जब एनआईटी सूरतकल में प्लेसमेंट का समय आएगा तो आपको इसके बेनिफिट मिलने वाले हैं। अच्छा अनीस, आप एक और बात बताओ, आप तो भोपाल आए भी थे अवार्ड सेरेमनी के लिए।
यस सर
मैं चाहूंगा कि आप जो बच्चे ड्रॉप लेते हैं उनके मन में कई सारे डर भी होते हैं। देखो आपने तो जॉब छोड़ के ड्रॉप लिया और प्रेशर हो जाता है कि कहीं नहीं हुआ तो घर वाले कहेंगे कि अच्छी वाली जॉब थी वो भी छोड़ दिया कहीं पे भी।
हाँ जी।
तो जो ड्रॉप का फेयर होता है उसको आपने कैसे दूर किया, ये बहुत जरूरी है बच्चों के, क्योंकि मन में वो डर है वो निकालना जरूरी है उनके अंदर का।
सर मैं तो बोलूँगा कि इसमें मेरे पेरेंट्स का ही सपोर्ट था कि उन्होंने मेरे को मतलब अलाउ किया और उन्होंने मेरे को सपोर्ट किया साथ में कि अगर मैं अपने बेटरमेंट के लिए सोच रहा हूँ और मैं उसके लिए सिंसियर हूँ तो मैं उसे फॉलो करना चाहिए, उसे परस्यू करना चाहिए। तो सर इसमें तो बिल्कुल पेरेंट्स का ही सपोर्ट था ये डिसीजन मेकिंग में। और सर मेरा अपना सेल्फ सेल्फिशनेस भी थी कि मेरे को मेरे को पता लग गया था कि उस कंपनीज में मेरे को ज़्यादा कुछ नहीं अचीव हो पाता। और एमसीए करने के बाद अगर मैं अच्छी रैंक ला के अच्छे कॉलेज में जाता हूँ तो उसका जा उस वो हंड्रेड टाइम्स बेटर है।
बिल्कुल सही बात है। और देखिए ये भी बात आपने सही बोली, पेरेंट्स का सपोर्ट मिला आपको और उस बात को आपने माना और उस बात को बाद आपने फिर एक्शन लिया। कई बच्चे क्या होता है ये इसी कंफ्यूजन में बने रहते हैं कि ड्रॉप लें कि नहीं, लेंगे तो होगा कि नहीं होगा। तो एक क्लियरिटी अगर किसी भी बच्चे के मन में, तो मुझे नहीं लगता कोई प्रॉब्लम होती है। बस मैं हमेशा ये कहता हूँ कि लाइफ का वो समय कभी मत बचाओ जो पूरा जीवन बनाने वाला है।
या
आज आपका ये जो डिसीजन है ना, वो अभी आपको अगले दो तीन साल बाद समझ में आएगा कि मैंने जो आपको अभी यहाँ पे मिल रही थी सैलरी, वो तो उससे ज्यादा तो आपको एनआईटी से एमसीए करने के दौरान इंटर्नशिप में मिल जाएगी, प्लस एक अच्छी कंपनी, ग्रोथ, ये सब फायदे होते हैं।
या
तो ये अच्छी बात है। अच्छा, आप अपने जूनियर्स को क्या मोटिव मैसेज देना चाहोगे?
सर एक ही मैसेज देना चाहूँगा कि आ, अपनी स्ट्रेटेजी पे काम करो। जैसे मेरे को फिक्स था कि मेरे को किस तरीके से आगे बढ़ना है तो मैंने कभी प्रेशर नहीं लिया। मैं इजीली आपकी क्लासेस देखता था, उसके बाद मैं अपना दो तीन घंटे सेल्फ स्टडी करता था रोज। और इसी में ही मेरे को मेरे को कभी ये नहीं आया कि मेरे टेस्ट में कम नंबर आ रहे हैं तो मेरे को स्ट्रेस लेना चाहिए या मैं कौन सी बुक करूँ। बुक्स पे तो मैंने कभी ध्यान ही नहीं दिया क्योंकि आपका मटेरियल सफिशिएंट लगा मेरे को, तो बुक्स पे तो मैंने कभी ध्यान नहीं दिया और Mock test करता था। तो मतलब मेरी स्ट्रेटेजी स्टार्टिंग से ही क्लियर थी कि मेरे को इस पेस में बढ़ना है। मैं मेरी पेस बहुत ज़्यादा फास्ट भी नहीं थी। आ, देखा जाए तो अभी अगस्त में एग्जाम हुआ तो आ, मेरे को जुलाई तक में ही कॉन्फिडेंस, नहीं जुलाई नहीं जून तक कॉन्फिडेंस आ गया था कि मेरा सारा सिलेबस कंप्लीट हो गया। फुल जुलाई मैंने सिर्फ रिवीजन में निकाला।
तो अगर
ये ये बहुत ज़रूरी बात है कि रिवीजन जो हम करें वो उसका रिवीजन ज़रूर करें।
हाँ जी, तो मतलब मेरा स्टार्टिंग से ही क्लियर था कि आप जो बोल रहे हो उस पर चलता रहूँगा तो मेरे को कोई दिक्कत नहीं आएगी। हंड्रेड परसेंट कॉन्फिडेंस था सर आपकी बातों पे, तो मैंने कभी ज़्यादा सोचा नहीं।
और ऑनलाइन एक्सपीरियंस कैसा रहा आपका? कई लोग जो ऑनलाइन से घबराते हैं क्योंकि Impetus Gurukul के लिए बच्चे ये बोलते हैं ऑनलाइन क्लास ऑनलाइन जैसी नहीं होती, वो क्लासरूम जैसी फील होती है। तो आपका अपना एक्सपीरियंस क्या रहा?
हाँ सर, ऑनलाइन था तो मैंने सबसे पहले अपना बेड छोड़ दिया। मैं ड्राइंग रूम में जाके अपना सेटल हो गया।
ओके।
मैंने अपना छः तीन चार महीने ड्राइंग रूम में ही अपना सेंट्रल टेबल को ही अपनी स्टडी टेबल बनाया और उसमें नीचे बैठ के आराम से पढ़ता था उसमें। तो उससे मेरे को कभी भी कंफर्टेबल जोन नहीं जा पाया मैं। तो उससे हमेशा रखता था कि अब पढ़ना ही है।
हम्म। ये ये बहुत अच्छी बात बोली। मैं हमेशा क्लास में बोलता हूँ कि ऑनलाइन क्लास मतलब बेड पे बैठ के नहीं करनी है कि बिस्तर पे बैठे हैं, टिके हुए हैं, ये तो ये बहुत अच्छा, कुछ चीजें ये बहुत जरूरी होती हैं। तो वो जो आपने एक डिसीजन लिया ना कि नहीं मैं तो टेबल कुर्सी पे या उस पर रख के बैठूँगा, उसका एक फायदा होता है, हम एक्टिव बने रहते हैं पूरे समय।
यस सर।
हम्म।
तो मैंने काफी अनकंफर्टेबल पोजीशन अपने लिए चूज करी थी जिसमें मेरे को कभी भी कंफर्ट कंफर्ट नहीं मिला कभी। तो मैं उसमें सिर्फ हाँ, तो मैं उस टाइम पे सिर्फ पढ़ता ही था, भले ही सर्दी हुई गर्मी हुई, मैं भारी रहता था अपना।
कंफर्ट जोन में आना भी नहीं चाहिए, ये बिल्कुल सही बात है। हम्म। चलो बहुत ही अच्छी बात है अनीस, आपसे बात करके बड़ा मजा आया। बच्चे जब भी ये सुनेंगे तो उनको काफी खुशी होगी। वंस अगेन आपको दोनों रैंक के लिए, निमसेट की और जामिया की दोनों रैंक के लिए एक बार फिर से शुभकामनाएँ। ऑल द बेस्ट, कॉन्ग्रेचुलेशन। और डीयू के लिए अगेंस्ट ऑल द बेस्ट.
Thank you so much sir.
अच्छा डीयू में भी परफॉर्म करो। ये जो सिलेक्शन है ना, देखो आपने एनआईटी सूरतकल जाना है वो तो डिसाइड है, ज्वाइन भी कर लिया, पर ये जामिया की रैंक, अभी डीयू की रैंक, ये जो आपका जॉब है, ये सब चीजें आपके स्टार हैं, मतलब आपके रिज्यूमे में एड ऑन हो रहे हैं जो कि प्लेसमेंट के समय बहुत काम आने वाले हैं। तो once again all the best.
Thank you so much sir. Thank you.
Thank you बेटा।